साथियों आज पूरी दुनिया भारत को बहुत आशा से देख रही है हम अपनी आधादी के 75 वर्ष का परवा मना रहा है अगले 25 वर्षों में भारत जिस उंचाई पर होगा उसका रोड मैप बना रहे है और आज जब मैं मुंदेल खन की धर्ति पर आया हूँ जांसी की राणी लक्ष्मी भाई के इलाके में आया हूँ यहां से इस वीर भूमी से मैं हिंदुस्तान के 6 लाज से भी जादा गाउं के लोगों को करबच प्रार्थना करता हूँ कि आज जो हमा आज हादी का परव मडा रहे हैं इसके लिए सेंक्रो वर्षों तक हमारे पुर्वजों ने लड़ाई लड़ी है बलिदान दिये हैं यातनाय जेली है जब 75 वर्षा है हमारा दाईत्व बनता है अभी से योजना बराए आने वाला एक महिना 15 अगस तक हर गाउं में अनेक कारकम हो गाउं मिलकर के यात कारकम करे आजादी का अमरत महुत संथ बनाने की योजना बनाए वीरों को यात करे बलिदानियों को यात करे स्वातंत्र सिनानियों को यात करे हर गाउं में नया संकल्प लेने का एक मासा बरन बने ये मैं सब देश वास्यों को आज इस बीरों की भूमी से प्रार्थना करता हूँ साथियों आज भारत में ऐसा कोई भी काम नहीं होना चाहिए जिसका आधार वर्तमान की आकांच्छा और भारत के बहतर भविस्त से जुड़ा हुआ नव हम कोई भी फैसला ले, कोई भी निर्णे ले, कोई भी निद्जी बनाए इसके पीछे सबसे बड़ी सोच यही होनी चाहिए कि इससे देश का विकास और तेज होगा हर वो बात जिससे देश को नुक्सान होता है देश का विकास प्रभावित होता है उससे हमें हमेशा हमेशा दूर रखना है आजादी के 75 वर्षों बात भारत को विकास का यह सबसे बहतरी मोका मिला है हमें इस मोके को गवाना नहीं है हमें इस कालखन में देश का जादा से जादा विकास करके उसे नई उचाई पर पहुंचा रहा है नया भारत बना रहा है